नमस्कार प्रिय मित्रों, आज मैं आपको कर्क लग्न वालों के लिए मई 2022 का प्रेडिक्शन बताने जा रहा हूं। यह चार्ट है गोचर में घूम रहे ग्रहों का, जो अभी की ग्रहों की पोजीशन दिखा रहे हैं। पहले, दूसरे और तीसरे घर में कोई ग्रह नहीं है। चौथे घर में केतु बैठे हैं। पांचवें, छठे और सातवें घर में कोई ग्रह नहीं है। आठवें घर में मंगल और शनि बैठे हैं। मंगल 17 मई को आपके नववें घर में चले जाएंगे। नववें घर में गुरु और शुक्र बैठे हैं। शुक्र 23 मई को आपके दसवें घर में चले जाएंगे। दसवें घर में सूर्य और राहु बैठे हैं। सूर्य 15 मई को आपके ग्यारहवें घर में चले जाएंगे। ग्यारहवें घर में बुध बैठे हैं। बारहवें घर में कोई ग्रह नहीं है। चंद्र आपके लग्नेश है। चंद्र ढाई दिन में अपनी राशि बदल देते हैं। चंद्र छठे, आठवें और बारहवें घर में अच्छे नहीं माने जाते। बाकी के घर में चंद्र अच्छा फल देते हैं। चंद्र मन का कारक होता है। गुरु अपनी पांचवी दृष्टि से आपके लग्न को देखेंगे, जिसकी वजह से आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी। सूर्य आपके दूसरे घर के मालिक हैं और सूर्य आपके दसवें घर में बैठे हैं। सूर्य आपके दूसरे घर के मालिक हैं और सूर्य आपके दसवें घर में बैठे हैं। सूर्य मेष राशि में उच्च के हो जाते हैं और बहुत अच्छा फल देते हैं, लेकिन सूर्य के साथ राहु होने की वजह से सूर्य को ग्रहण लग जाएगा और सूर्य अपना पूरा प्रभाव नहीं दे पाएंगे। नौकरी करने वालों को अपने कार्यस्थल पर वाद विवाद हो सकता है। आपको अपने अहंकार पर कंट्रोल करना होगा। 15 मई को सूर्य आपके ग्यारहवें घर में चले जाएंगे। ग्यारहवें घर में सूर्य अच्छा फल देते हैं। आपकी इनकम अच्छी रहेगी। अलग अलग जगह से धन लाभ भी होगा। बुध आपके तीसरे और बारहवें घर के मालिक हैं और बुध आपके ग्यारहवें घर में बैठे हैं। इस समय के दौरान आपकी छोटी छोटी यात्राएं होगी। छोटे भाई बहनों के साथ रिलेशन अच्छे रहेंगे। शुक्र आपके चौथे और ग्यारहवें घर के मालिक हैं। शुक्र आपके नववें घर में बैठे हैं। शुक्र मीन राशि में उच्च के हो जाते हैं और अच्छा फल देते हैं। आपको भाग्य का साथ मिलेगा। आपके पिता आपको हर एक काम में सपोर्ट करेंगे। आप अपने दोस्तों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हैं। शुक्र 23 मई को आपके दसवें घर में चले जाएंगे। 23 मई के बाद आप नया वाहन या नई प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। मंगल आपके पांचवें और दसवें घर के मालिक हैं और मंगल आपके आठवें घर में बैठे हैं। मंगल आठवें घर में शनि के साथ होने से आपको गैस और एसिडिटी की प्रॉब्लम हो सकती है। छोटी मोटी चोट चपेट और कोई गुप्त रोग भी हो सकता है। स्त्रियों को जलने और कटने का भय रह सकता है। बीमारी की वजह से अगर आपका ऑपरेशन होने वाला था तो इस समय में उसको टालना चाहिए। स्टूडेंट को पढ़ाई में प्रॉब्लम हो सकती है। बच्चों के साथ रिलेशन खराब हो सकते हैं।
आपके ससुराल वालों से ही साथ रिलेशन खराब हो सकते हैं। आपको अपनी स्पीच पर कंट्रोल करना होगा, नहीं तो आपकी प्रॉब्लम बढ़ सकती है। व्हीकल चलाते वक्त आपको ध्यान रखना होगा। 17 मई को मंगल नवमे घर में चले जाएंगे। स्टूडेंट का पढ़ाई में मन लगेगा। मेडिकल और कानून की पढ़ाई करने वाले स्टूडेंट के लिए अच्छा समय है। स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट भी कर सकते हैं। जिसको प्यार करते हैं उसे प्रपोज भी कर सकते हैं। प्यार मोहब्बत में सक्सेस मिलेगी। मंगल के उपाय के लिए आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। गुरु आपके छठे और नवमे घर के मालिक हैं। गुरु अपनी ही राशि में बैठे हैं। आपके कर्ज और दुश्मन दूर हो जाएंगे। कंपटीशन एग्जाम देने वालों को सक्सेस मिल सकती है। धार्मिक कार्य भी होंगे। कोई कोर्ट केस चल रहा था तो उसमें आपकी जीत हो सकती है। आत्मविश्वास और पराक्रम बढ़ेगा। आप जिससे प्यार करते हैं उसके साथ आपकी लव मैरिज भी हो सकती है। जो लोग संतान प्राप्ति के लिए प्रयत्न कर रहे थे उनको संतान हो सकती है। जिन लोगों के अपने पड़ोसियों के साथ रिलेशन खराब थे वह अब सुधर जाएंगे। गुरु के बल को बढ़ाने के लिए आपको अपने दाएं हाथ की पहली उंगली में सोने की अंगूठी पहननी चाहिए और गुरुवार को केसर का तिलक लगाना चाहिए। शनि आपके सातवें और आठवें घर के मालिक हैं। शनि आपके आठवें घर में बैठे हैं। शनि आठवें घर में बैठकर आपकी आयु में वृद्धि करेंगे, चोट चपेट और एक्सीडेंट से बचाएंगे। रिसर्च के फील्ड से जुड़े हुए लोगों को और इंश्योरेंस का काम करने वालों को फायदा हो सकता है। राहु और केतु डेढ़ साल के बाद राशि बदलकर राहु आपके दसवें घर में और केतु आपके चौथे घर में आ गए हैं। पैतृक संपत्ति के लिए वाद विवाद चल रहा था तो उसमें बढ़ोतरी होगी। आप गलत काम करेंगे जिसकी वजह से समाज में आपका नाम खराब हो सकता है। आपका कैरियर मजबूत होगा, आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, आपके रुके हुए सारे काम पूरे हो जाएंगे। कार्यस्थल पर आपके विरोधी बढ़ जाएंगे। जो लोग अपनी जॉब चेंज करना चाहते थे वह अब चेंज कर सकते हैं। घर में बेवजह के वाद विवाद होंगे। आपकी मां की हेल्थ खराब रहेगी। आपके फंसे हुए पैसे आपको वापस मिल जाएंगे। जो लोग विदेश यात्रा करना चाहते थे वह विदेश जा सकते हैं। आपके मित्र आपके साथ धोखा भी कर सकते हैं। अगर आप नई प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो उसकी अच्छी तरह से जांच पड़ताल कर ले। किसी की सलाह जरूर ले, नहीं तो आप वाद विवाद में फंस जाएंगे और आपको नुकसान होगा। तो यह था कर्क लग्न वालों के लिए मई 2022 का प्रेडिक्शन। ऐसी और भी जानकारी के लिए देखते रहें हमारी चैनल। नमस्कार।